मस्कार दोस्तों स्वागत है भवेश चेकनिंग युट्यूब चनल में दोस्तों देखिए घार के पंक खास से हम जार बनाए हैं हेलिकॉप्टर अब लोग देख सकते हैं यहां पर दिसी मोंटर का यूज किये हैं और इस पंके में दोस्तों छोटा सा मोडिफिकेशन किये हैं इसको 440 भोल्ट का बनाए हैं ताकि इसमें बहुत ज्यादा पावर हो और इसके लिए दोस्तों बिजली 440 भोल्ट चाहिए इस उन्हें इसके लिए इसके कंट्रोल के लिए जो है Amazon पे इसका एक रिमोट ओडर किये हैं और इसको चलाने के लिए लिथियम बैटरी और एक छोटा सा इन्वेटर जो इसको 440 भोल्ट का पावर दे सके तो इस तरह से इसका सारा कनेक्शन हो गया है बस इसमें अभी बैटर जो है यह घर का ही है लेकिन बहुत ज्यादा पावर्फुल इसको हम बना दिये हैं और इसको अभी हम आपको टेस्ट करके भी दिखाएंगे 220 वोल्ट पर दोस्तों उतना इसको पावर नहीं मिल पाता है क्योंकि इसका हम वोल्टेज हाई कर दिया है और यह DC 755 मोटर है इस इस में हमने इसको एस्टेब्ल रखना है इसका कम यह है उठाने काम तो इसका यह है बस उठाने के टैम पर इदर हूद मोड़र ना करे उसके लिए पंखा лगाया नहींगे चाहिव आपको चलिए टो अभी हम आपको इसको आपको उड़ा करके मितलब और उड़ेगा तो पर अभी हम आपको छोटा सा चला करके दिखाते हैं क्योंकि अभी उसमें इतना ज्यादा पावर देंगे तो फिर ये अनकंट्रोल होड़ जाएगा तहां जाएगा क्या होगा इसका कुछ पता नहीं चलेगा तो अभी हम इसको बिजली से करें देते हैं अभी देखिए आप अभी 220 वोल्ट पे उतना ज्यादा पावर नहीं मिलदा है इसलिए ये नहीं उर पा रहा है और जैसे ही इसको 440 वोल्ट पे देंगे तो ये आराम से उरने लगेगा और मेरे पास कंट्रोल भी रहेगा इसका तो देख सकते हैं आप लो कितना अश्टेवल है कोई ये नहीं है कि पंखा चलने के बाद ये बालेंस बिगर जाता है हमने बहुत ज्यादा इसके रिसर्च करके बनाया है तो ये अभी इस तरह से आप देख सकते हैं बस बसकों नेक्स्ट वीडियो में कल्चुर करके परतू हम इसका फूल वीडियो लाएंगे उराने का और आप लोग अभी चैनल के अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और वीडियो को जबूर से लाइक कर दिजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहिन दोच्कों थैंक्यों सुमक्त और इसको आप कर देजिए